यदि आप भी महालक्षमी जी की कृपा आप पर बरसे और आपके घर में वेपार में पैसो की कभी कमीना आए तो आपको क्या उपाय करना चाहिए आपको हमेशा विश्नु भगवान की पूजा करनी चाहिए जब भी कोई ऐसे मंदीर में जाये तिरतिस्तल पर जाये जहाँ पर विश्नु और महालक्षमी जी की दोनों साथ में प्रतीमा या तस्वीर हो तो आपको वहाँ पर आपको दर्सन अवश्य करने चाहिए या फिर घर के अंदर भी आपको ऐसी तस्वीर लगानी चाहिए जिस में विश्नु भगवान और महालक्षमी जी की तस्वीर दोनों की साथ में हो तो जब भी आप महालक्षमी जी का और विश्नु भगवान का दोनों का आराधना करनी हो तो आपको एक छोटा सा मंत्र है वो आप अवश्य जाप करिए ओम महालक्षमी चाविद मही विश्नु लकष्मी प्रचोदेयात, ये आप मंतर का जात करिए, आपके घर में हमेशा महालक्ष्मी जी की कृपा बनी रहेगी, दूसरा है कि आपके घर महालक्ष्मी जी की खड़ी तसvीर जो है, या खड़ी मूर्ती है, तो आपको ध्यान रखना चाहिए क्योंकि खड़ी मूर्ती हो तो महालक्ष्मी जी जैसे दरवाजे से पैसा आता है मगर खिड़की से चला जाएगा पैसा टिकता ही नहीं है तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए हमारे घर में या वैपार स्तल पर महाल लक्ष्मी जी की तस्वीर जो है वो कमल पर बिराजमान हो और कमल के अंदर जो बैठी हुई हो वैसी तस्वीर या वैसे मूर्ती अपने घर में या किसी भी स्तल पर अवश्य रखे और उनका पुजा पाथ कीजिए और आपको एक ही ये मंत्र जो बताया है इसका आवश्य आप जाप करिए ओम महालक्ष्मे चविद मही विष्नु पत्नी चदी मही तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात जब ऐसा होता है कि सीव और सक्ति दोनों का नाम लेते है तो उसी तरह से हमें भी विष्नु पगवान का और विष्नु पगवान की अरदान की नहीं जो है उनकी पत्नी है उनको भी नमस्कार